आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में पास क्या बोला गया है कि मेरे पास एक बीड है जिसका मास अपने पे यहाँ पे स्मॉल एम के इक्वल गिवन है, और जो मेरे पास बीड है वो बोला गया कि अपने पास यहाँ पे एक फिक्स्ड सर्कुलर हॉरिजॉन्टल मेरे पास रिंग है, उसके अंदर क्या कर सकता है मेरे पास यहाँ पे, जिसकी रेडियस थ्री आर है, उसके अंदर ये क्या कर सकता है मेरे यहाँ पे मोशन कर सकता है। और यहाँ पे बोला कि स्लाइड करेगा तो वहाँ पे मेरे पास जो फ्रिक्शन है वो मौजूद नहीं है। और इसका जो रिंग है उसका अपना सेंटर पॉइंट सी पे अपने को यहाँ पे गिवन है। अब बोला गया मेरे पास जो बीड है वो क्या कर है, उसके एक एंड है वहाँ पे अपने पास यहाँ पे अटैच है, और जो अपने पास स्प्रिंग है जिससे बीड अटैच है उसका स्प्रिंग कांस्टेंट अपने को यहाँ पे स्मॉल के इक्वल लेवन गिवन है। और बोला गया कि जो नेचुरल लेंथ है मेरे पास स्प्रिंग की वो कैपिटल आर के इक्वल है। और अब अपने को बोला गया कि जो दूसरा एंड है मेरे पास यहाँ पे स्प्रिंग का, वो मेरे पास क्या बोला गया है, पॉइंट ओ पे यहाँ पे फिक्स करा गया है, ठीक है, जैसा कि अपने यहाँ फिगर में गिवन है। तो बोला गया कि मेरे पास जो बीड है जब मेरे पास इस पॉइंट से छोड़ा जाता है तो जब वो पॉइंट ए पे पहुंचेगा तब उसकी जो kinetic energy होगी बीड की वो अपने को फाइंड आउट करना है जब उसको पॉइंट बी से अपने पास यहाँ पे छोड़ा जाएगा। तो इस क्वेश्चन को अपन यहाँ पे सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपने को पता है कि जो स्प्रिंग के अंदर जो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होती है उसकी वैल्यू क्या होती है मेरे पास, वो होती है half of K into delta X square. Delta X क्या होता है, उसकी लेंथ में कितना मेरे पास यहाँ पे इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट हुआ है, उसकी लेंथ में कितना चेंज हुआ है as compare to natural length, ठीक है। अब इनिशियली मेरे पास क्या है, स्प्रिंग पॉइंट ए पे है तो उसके लेंथ में यहाँ पे फाइंड आउट कर सकता हूँ। ये मेरे पास ओ सी की वैल्यू फोर आर गिवन है, ए सी क्या है इसकी रेडियस है, रेडियस की वैल्यू अपने क्या गिवन है यहाँ पे थ्री आर गिवन है। तो मैं यहाँ पे बोलूँगा in triangle, in right angle triangle हो गया मेरे पास यहाँ पे कौन सा, यहाँ राइट एंगल कौन सा मेरे पास यहाँ पे हो जाएगा ओ सी ए, मेरे पास जो right angle triangle O C है उसमें अगर मैं पाइथागोरस थ्योरम लगाऊंगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पे O C square plus A C square is equal to O A square आ जाएगा यहाँ से। तो यहाँ से ओ सी की वैल्यू क्या है फोर आर स्क्वायर, तो आ जाएगा four R whole square plus A C कितना है थ्री आर, तो आ जाएगा three R whole square is equal to O A क्या हो जाएगा, ओ ए की वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है ओ ए स्क्वायर, तो यहाँ से हो जाएगा sixteen R square plus nine R square is equal to O A square. तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्सटीन प्लस नाइन आ जाएगा ट्वेंटी फाइव आर स्क्वायर। तो यहाँ पे जो ओ ए है उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी square root of twenty five R square that is equal to five times R, ठीक है। तो इनिशियली मेरे पास जो स्प्रिंग की लेंथ है अपने पास यहाँ पे वो कितनी है फाइव आर. तो अगर मैं बोलूँ कि लेंथ में जो चेंज कितना हुआ मेरे पास यहाँ पे, ठीक है, इनिशियली मैं बोलता हूँ चेंज कितना हुआ लेंथ में, वो कितना हो जाएगा यहाँ पे, वो हो जाएगा, मैं बोलूँगा कि change in length in length at initial, ठीक है, तो कितना हो जाएगा डेल्टा एक्स, उसको बोलता हूँ यहाँ पे वन है, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी मेरे पास यहाँ पे इसकी लेंथ ओ ए माइनस की ओरिजिनल लेंथ। ओरिजिनल लेंथ अपने पास किसके इक्वल गिवन है, आर के इक्वल, मतलब मेरे पास जो ओ से ए की जो मेरे पास लेंथ है कितनी है फाइव आर, जिसमें से आर किसी क्या है उसकी ओरिजिनल लेंथ है, तो मेरे पास की लेंथ में चेंज कितना आ जाएगा डेल्टा एक्स वन, वो आ जाएगा five R minus R that is equal to four R. तो जब मेरे पास ए पॉइंट पे मेरे पास है तो इसके अंदर क्या हो जाएगा मेरे पास यहाँ पे ए पॉइंट पे जब है तो उसके लेंथ में चेंज कितना है यहाँ पे फोर आर है। अब यहाँ पे जब पॉइंट बी पे पहुँच जाएगी स्प्रिंग, तो पॉइंट बी पे पहुँच जाएगी तो क्या हो जाएगी स्प्रिंग मेरे पास कुछ ऐसे यहाँ पे आ जाएगी। अब अपने को पता है यहाँ पे जो नेट डिस्टेंस कितनी है यहाँ पे फोर आर, और ये वाला जो डिस्टेंस मेरे पास यहाँ पे कितनी हो जाएगी वो हो जाएगी थ्री आर. तो जो स्प्रिंग की जो ये वाला डिस्टेंस बचेगी वो कितनी बचेगी यहाँ पे आर। तो मैं बोलूँगा कि change in length, change in length final में कितना जाएगा इसकी लेंथ में चेंज होगा वो, हो जाएगा डेल्टा एक्स टू, तो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा ओ बी माइनस आर, ठीक है। तो यहाँ पे ओ बी की वैल्यू क्या है यहाँ पे आर है, तो R minus R is equal to zero, मतलब क्या जाएगा ओ बी पे उसकी लेंथ क्या हो जाएगी आर हो जाएगी, आर उसकी क्या है नेचुरल लेंथ, मतलब उसकी लेंथ में यहाँ पे कोई भी चेंज होगा वो नहीं होगा। तो यहाँ से अपन देख सकते हैं कि अगर मैं पॉइंट ए है इनिशियल से स्टार्ट किया, पॉइंट बी पे मेरे पास क्या आ रहा है पार्टिकल आ रहा है, तो अपने को पता है यहाँ फ्रिक्शनल फोर्स है वो प्रेजेंट नहीं है। इस बीड पे नॉर्मल फोर्स लगेगा वो क्या लगेगा हर पॉइंट पे इसके डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लगेगा, तो नॉर्मल फोर्स का वर्क क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो मेरे पास यहाँ पे कोई भी अपने पास ऐसा फोर्स नहीं है जो इसकी एनर्जी को या तो कम करे या बढ़ाए। तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, ओनली मेरे पास क्या लग रहा है यहाँ पे स्प्रिंग फोर्स लग रहा है, जो कि मेरे पास क्या है कंजर्वेटिव फोर्स है। तो मैं यहाँ पे बोलूँगा by applying conservation of conservation of total energy, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे जो A to C A to B के बीच में क्या कर सकता हूँ यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ टोटल एनर्जी लगा सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे ओनली स्प्रिंग फोर्स काम कर रहा है, जो कि मेरे पास क्या होता है कंजर्वेटिव फोर्स होता है। तो मेरे पास जो कंजर्वेशन ऑफ टोटल एनर्जी क्या बोलता है कि जो sum of kinetic energy plus potential energy होती है वो क्या होता है सिस्टम का कांस्टेंट रहता है, ठीक है। मतलब एनर्जी क्या आती है काइनेटिक से पोटेंशियल में कन्वर्ट होती रहती है, पोटेंशियल से काइनेटिक में कन्वर्ट होती रहती है। तो मैं बोलूँगा कि जो kinetic energy की initial value plus potential energy की जो इनिशियल वैल्यू हो जाएगी किसकी इक्वल हो जाएगी kinetic energy की final value plus potential energy की फाइनल वैल्यू। तो यहाँ से मैं देखूंगा कि जो इनिशियली kinetic energy क्या है यहाँ पे इनिशियल जो बीड है उसकी यहाँ पे जो स्पीड है वो क्या है जीरो है, यहाँ पे रुका हुआ है बीड। मेरे पास जो इनिशियल जो kinetic energy आ जाएगी उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी जीरो, क्योंकि यहाँ पे स्पीड उसके पास है ही नहीं। पोटेंशियल एनर्जी क्या आ जाएगी इनिशियल में वो आ जाएगी हाफ ऑफ के into delta x one square is equal to अपने को जो kinetic energy है फाइनल जो पॉइंट बी है उस पर फाइंड आउट करनी है, और बी पे पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, हो जाएगी half of K into delta x two square. तो हमारे पास क्या जाएगा, डेल्टा एक्स वन और डेल्टा एक्स की वैल्यू पुट कर दूंगा तो आ जाएगा half of K into delta x कितना है मेरे पास यहाँ पे फोर आर के स्क्वायर इक्वल है four R square is equal to यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा kinetic energy at final plus delta x two क्या जीरो है, तो ये पूरा एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, ये पूरा जो एक्सप्रेशन है वो जीरो हो जाएगा। तो मेरे पास जो kinetic energy की जो फाइनल वैल्यू हो जाएगी वो आ जाएगी one by two into K into four R का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटीन आर स्क्वायर, ये टू से कैंसिल हो कितना हो जाएगा, ये जाएगा एट के आर स्क्वायर मेरे पास क्या जाएगा जो पॉइंट बी पे अपने पास kinetic energy आ जाएगी। तो यहाँ पे लिख दूंगा जो kinetic energy फाइनल है जो मेरे पास kinetic energy at point B है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, आ जाएगी एट के आर स्क्वायर. तो यहाँ पे अगर अपन ऑप्शन चेक करेंगे कौन सा ऑप्शन अपना करेक्ट है, तो जो ऑप्शन सी हो जाएगा वो इस क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you students.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।